हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बी एस रिव्यूज़ में। आज हम लोग review करेंगे netflix की webseries yeh kaali kaali ankhein को। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो yeh kaali kaali ankhein ये webseries आज ही netflix पर रिलीज़ हुई है। इस series में टोटल आठ एपिसोड हैं और हर एपिसोड चालीस से पचास मिनट के बीच का है। और आगे कुछ भी बोलने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों को मिस्ट्री थ्रिलर शोज़ देखना पसंद आते हैं तो शायद आपको ये show पसंद आ सकता है, लेकिन एक न्यूट्रल ऑडियंस को ये show कैसा लगेगा इस पर तो मैं आगे वीडियो में बात करूँगा। अगर हम इसी कहानी की बात करें तो ये कहानी है विक्रांत और शिखा नाम के कपल की, जिनकी लाइफ में सब कुछ उस वक्त बदल जाता है जब पूर्वा नाम की एक लड़की को विक्रांत से प्यार हो जाता है और उसके बाद इन तीनों की लाइफ में आगे क्या क्या होता है, यही सब इस series की कहानी है। अगर हम इस स्क्रीन प्ले की बात करें तो पर्सनली मुझे इस series का स्क्रीन प्ले बिलो एवरेज लगा, क्योंकि जिस तरह से ये series स्टार्ट होती है अपनी पूरी सिचुएशन को स्टैब्लिश करने की कोशिश करती है। हमें बताया जाता है कि विक्रांत किस तरह का लड़का है, वो शिखा से कितना ज़्यादा प्यार करता है और साथ ही साथ पूर्वा उसे किस तरह से हासिल करना चाहती है। वो सब मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया है, क्योंकि इन सारी चीज़ों को इतने टिपिकल वे में लिखा गया था कि इस series को देखते वक्त ऐसा लग रहा था कि ये सब तो मैंने पहले भी देख रखा है। इसी कारण से जब ये series आगे बढ़ती है, अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करना स्टार्ट करती है, हमें बताया जाता है कि इन सारे कैरेक्टर्स के साथ क्या कुछ हो रहा है और विक्रांत इस पूरी सिचुएशन से कैसे बाहर निकलना चाह रहा है। वो सब मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया है, क्योंकि मैं किसी भी पॉइंट पर इस series में इन्वेस्ट नहीं था, क्योंकि इस पूरी series को देखने के दौरान मुझे ऐसा लग रहा था कि ये सब तो मैंने पहले भी देख रखा है, जो कि काफ़ी बुरी बात है। इसी कारण से जब इस series में ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं तो वो मुझ पर उस तरह का इंपैक्ट नहीं डाल पाए जिस तरह का उन्हें डालना चाहिए था। और उसके ऊपर से मैंने series के लगभग सारे ट्विस्ट को काफ़ी आराम से प्रेडिक्ट कर लिया था, जिसके कारण मुझे स्टार्टिंग से समझ आ गया था कि इस series में आगे जाके क्या होने वाला है, जो कि काफ़ी बुरी बात है। और जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स की, तो किसी भी कैरेक्टर को इतने अच्छे से नहीं लिखा गया कि हम उसके साथ पूरी तरह से कनेक्ट हो पाएँ। और जो कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स थे वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा रूटीन लगे हैं। लेकिन अगर आप उन लोगों में से हो जिन्हें अपना दिमाग ज़्यादा चलाना पसंद नहीं है और वो किसी भी show को काफ़ी आराम से देख लेते हैं, तो शायद आपको ये show पसंद आ सकता है, क्योंकि इस show को इतने अच्छे से तो लिखा ही गया है कि ये show उन लोगों को पसंद आएगा जो अपना ज़्यादा दिमाग नहीं चलाते हैं। और जहाँ तक बात है एक्टिंग की, तो सभी एक्टर्स का काम ठीक ठाक है, किसी का भी काम बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन किसी का भी काम बहुत ज़्यादा बुरा भी नहीं है। और जहाँ तक बात है डायरेक्शन और एडिटिंग की, तो मेरे ख्याल से डायरेक्शन काफ़ी बेहतर होना चाहिए था, क्योंकि डायरेक्टर ने जिस तरह से series को बनाया ना वो बिलो एवरेज है और मेरे ख्याल से डायरेक्शन काफ़ी बेहतर हो सकता था। और जो एडिटिंग है वो मेरे ख्याल से काफ़ी बेहतर होनी चाहिए थी, क्योंकि series को देखते वक्त हम कई बार बोर हो जाते हैं। और जो series की लेंथ है वो भी मेरे हिसाब से ज़रूरत से ज़्यादा लंबी है। और अगर हम प्रोडक्शन क्वालिटी की बात करें तो वो काफ़ी अच्छी है। तो ओवरऑल मैं यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोगों को क्राइम थ्रिलर शोज़ देखना पसंद आते हैं तो शायद आपको ये show पसंद आ सकता है। लेकिन अगर आप एक न्यूट्रल ऑडियंस हो तो मुझे नहीं लगता कि आपको ये show कुछ खास पसंद आने वाला है। तो आपको ये show देखना है नहीं, ये आपके ऊपर है। और अगर आप लोगों ने ये show देख लिया तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये show कैसा लगा। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन या शिकायत करनी हो तो भी आप हमें कमेंट से बता सकते हैं, या फिर हम इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।